हल्द्वानी से बीते दिनों अलग अलग जगहों से किशोर समेत चार लोगों की मौत से जुड़ी दुखद खबरें सामने आई, जिनमें दो को जहर खाने पर परिजन अस्पताल लाए थे तो दो के शव फंदे पर लटके मिले। बता दें, होली की खुशियों के बीच हुई इन घटनाओं से परिवारों में मातम छा गया तो वहीं पोस्टमार्टम के बाद शव परिजनों को सौंप दिए गए, जिसमें मंडी पुलिस चौकी से मिली जानकारी के मुताबिक पर्वतीय मोहल्ला सावित्री कॉलोनी निवासी अनमोल दिवाकर सोमवार को घर में फांसी के फंदे पर झूलता मिला, जिसके बाद परिजनों ने तत्काल उसे सुशीला तिवारी अस्पताल पहुंचाया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया और पोस्टमार्टम के बाद शव परिजनों को सौंप दिया, जिसमें पुलिस का कहना है कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट मिलने के बाद ही मौत के असल कारणों का पता लग पाएगा। वहीं प्रयाग सिंह निवासी प्रेमा खंडाया संदिग्ध हालत में फांसी पर लटकी मिली, जिसके बाद परिजन उन्हें सुशीला तिवारी अस्पताल लेकर पहुंचे, जहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। तो वहीं इधर बलवाकोट निवासी तनुजा ने विषैला पदार्थ गटक लिया, जिसके बाद उसे गंभीर अवस्था में सुशीला तिवारी अस्पताल लाया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। इतना ही नहीं, देवला मल्ला गोलापार निवासी चंदन सिंह ने भी सोमवार को कोई विषैला पदार्थ निगल लिया, जिससे उनकी तबीयत बिगड़ गई, जिसके बाद परिजन उन्हें सुशीला तिवारी अस्पताल लेकर पहुंचे, जहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया।